हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर दबाएँ।
Jyotish Ratan Kendra चैनल पर हमारे आप सभी प्रिय दर्शक गणों का बहुत बहुत हार्दिक स्वागत और अभिनंदन। प्रिय साथियों, मैं हूं आचार्य पंडित सर्वदानंद शर्मा। मेरी ओर से भी आप सभी को बहुत बहुत प्यार भरा नमस्कार। तो साथियों, आज की जो ये चर्चा है ये आपके अपने मंथली लव राशिफल को लेकर के है और ये मंथली लव राशिफल है मई 2024 का। जी हाँ, और आज जो हम इस कार्यक्रम के दौरान आपके साथ चर्चा करने वाले हैं, जो हमारे मीन लगन राशि के जातक हैं, यानी कि जिनका पाइसिस असेंडेंट बनता है, उनके विषय में बात करेंगे और जानेंगे कि ये मई 2024 आप मीन लगन राशि के जातकों के लिए कैसा रहने वाला है, आपकी लव लाइफ किस दिशा में जा सकती है ग्रहों के आधार पर, या फिर आपको दूसरे शब्दों में अगर कहें कि ग्रहों के द्वारा किस प्रकार के रिजल्ट्स मिल सकते हैं, पॉजिटिव ज्यादा मिलेंगे या निगेटिव ज्यादा मिलेंगे या सामान्य रूप से ही चीजें चलती रहेंगी। तो इन बातों के ऊपर हम चर्चा करेंगे आपसे। सबसे पहले, जैसा कि हमारे जो पुराने व्यूअर्स हैं वो जानते भी हैं कि मेनली फाइव पॉइंट्स पर हमारी डिस्कशन रहती है, क्योंकि उस उन सारे जितने भी वो फाइव पॉइंट्स हैं उनमें वो सारी चीज़ें लव लाइफ से रिलेटेड जो होती हैं वो इंक्लूड हो जाती हैं, आ जाती हैं आराम से। जिसमें कि सबसे पहला पॉइंट होता है सिंगल। अगर सिंगल की बात करें तो आप ये भी पूछेंगे कि सिंगल से मतलब क्या है, कौन लोग सिंगल होते हैं आपके हिसाब से। देखिए, हमारे हिसाब से नहीं, जो एक्चुअल में सिंगल होते हैं, जिनको सिंगल माना जाता है, जो सिंगल हैं, जिनकी लाइफ में कोई अभी तक उनका मित्र नहीं बना, वो सिंगल हैं। दूसरे शब्द, दूसरी बात करें तो वो ये कि अगर आपके जीवन में कुछ समय के लिए कोई आपका मित्र आया, बना, रहा, फिर चला गया आपकी लाइफ से, तब भी आप सिंगल हैं। तीसरी बात ये कि अगर आप मैरिड थे, शादीशुदा थे, लेकिन आपका डिवोर्स हो गया या किसी तरह से भी सेपरेशन हुआ, अलग मतलब अलग हो गए या ब्रेकअप हो गया, जो भी हुआ, तो उसके बाद आप सिंगल ही हैं। अगर आपका कहीं दूसरी जगह कुछ नहीं है अभी तक तो, तो हम जो बात करेंगे वो सिंगल जातकों के लिए करेंगे, मीन लगन राशि के जो हमारे मित्र हैं। दूसरा पॉइंट हमारा रहेगा कि भाई अगर आप लिव इन रिलेशन में हैं या आपका कहीं लव अफेयर चल रहा है, तो ये मई का महीना आप मीन लगन राशि के जातकों के लिए कैसा रहने वाला है, किस प्रकार के रिजल्ट्स आपको मिलने की बात है ग्रहों के द्वारा, कितना सपोर्ट आपको ग्रह करेंगे, कितना नहीं करेंगे, कितना प्रोग्रेस आप कर पाएंगे अपनी इस, इन संबंधों में, कितना इसको एंजॉय कर पाएंगे, या कहीं ऐसा तो नहीं है कि भाई कोई समस्या खड़ी हो जाए, आप दोनों के बीच में खड़ी हो जाए, या आप दोनों को लेकर के कोई तीसरा, कोई थर्ड पार्टी के कारण हो जाए।
तो ये अगर ऐसी स्थिति की मतलब संकेत मिलेंगे ग्रहों के द्वारा तो हम वो भी चीज़ आपके साथ डिस्कस करेंगे साथियों। और फिर अगर आप कहते हैं कि भाई हम लिव इन रिलेशन में हैं या हमारा इस तरीके से अफेयर चल रहा है, तो क्या कोई विवाह का योग बन रहा है? अगर विवाह का योग बनेगा तो हम उसकी भी जानकारी आपको देंगे। आगे बात करेंगे कि भाई आप मैरिड कपल्स हैं, विवाहित, चाहे महिला है चाहे पुरुष हैं, अगर आप विवाहित हैं तब फिर आपका वैवाहिक जीवन मई 2024 में मीन लगन राशि के जातकों का कैसा रहने वाला है। साथियों, मैं आपको आगे बात करूंगा कि भाई आप विवाहित तो हैं, लेकिन क्या इस बात की संभावना है कि इस महीने में आपका कहीं विवाहित होने के बावजूद किसी अन्य, किसी अपने अपोजिट सेक्स के व्यक्ति के साथ आपका कुछ संबंध बन जाए, कोई डेवलपमेंट हो जाए, सडन डेवलपमेंट, आपकी आंखें किसी के साथ चार हो जाएं और बातें आगे बढ़नी शुरू हो जाएं, सिलसिला एक आगे बढ़े, क्या इस बात की ओर भी ग्रहों का संकेत है? इसकी भी जानकारी देंगे। और यदि आपका ये कहना है कि हमारा तो पहले से कहीं एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर चल रहा है जी, तो अब ये हम जानना चाहते हैं कि मई 2024 हमारे लिए कैसा जाने वाला है, हम कितना अपनी इस रिलेशनशिप को एंजॉय करेंगे, तो इस पॉइंट पर भी हम आपके साथ डिस्कशन करने वाले हैं। अंत में डिस्कस करेंगे कि आपका कोई अपना कोई लाइफ में कोई आपका मित्र अपोजिट सेक्स का, चाहे वो मेल या फीमेल कोई था, उसके साथ आपकी बहुत अच्छी और बड़ी स्ट्रांग रिलेशनशिप चल रही थी, लेकिन कोई ऐसा कारण हो गया कि जिसके कारण आप दोनों अलग हो गए, सेपरेट हो गए। और कई बार क्या होता है कि जब अलग होते हैं तो कई बार तो एक दूसरे को ही, एक दूसरे के ऊपर ही एलिगेशन लगते हैं कि आपकी वजह, तुम्हारी इस कमी के कारण ये हुआ, तुम्हारी वजह से हुआ, वो कहेगा कि तुम्हारी वजह से हुआ। ये चलता रहता है सिलसिला एक दूसरे के ऊपर आरोप प्रत्यारोप का। और डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें हैं। कुछ केसेस में ऐसा भी होता है कि दोनों ये मानकर चल रहे होते हैं कि किसी थर्ड पर्सन के कारण हमारी रिलेशनशिप जो है वो बिगड़ गई, और भी कई कारण हो जाते हैं। तो बहरहाल कहने का भाव ये है कि अगर किसी भी कारण से आपका सेपरेशन हो गया, ब्रेकअप हो गया, या आप अलग हो गए, या आप मजबूरी में आपको अलग रहना पड़ रहा है, तो कुछ समय तक तो नेचुरल है कि भाई मन में, दिमाग में वो चीज़ें घूमती रहती हैं, थोड़ा क्रोध भी रहता है, जिसके कारण भी ये सब चीज़ें हुई हुई हैं लाइफ में आपके। लेकिन धीरे धीरे फिर व्यक्ति भूलता जाता है, ये व्यक्ति का स्वभाव होता है। ज़्यादातर लोग भूल जाते हैं, बहुत कम लोग ऐसे होते हैं जो उसको लंबे समय तक याद रखते हैं। तो ऐसी चीज़ों को लोग फिर भुलाना ही पसंद करते हैं, क्योंकि अपने आप को क्यों परेशान किया जाए। लेकिन कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जिनकी इच्छा ये होती है कि भाई जैसा मैंने कहा कि समय के साथ साथ भूल जाते हैं, तो जब भूल जाते हैं तो उनका इच्छा करता है कि भाई वो हमारा जो मित्र था कुल मिलाकर के सही था, बस वो तो कुछ ऐसी चीज़ें कुछ हो गई कि जिसकी वजह से ये सब हो गया, अन्यथा मित्र मेरा वो बहुत अच्छा था और मैं उसी के साथ आगे भी चाहूँगा कि मेरी मित्रता हो और अपनी लाइफ को लेकर के भी प्लान मैं करूँगा। तो प्रिय साथियों, अगर आप भी कुछ इसी प्रकार की बात आपके मन में है या आप सोच रहे हैं तो फिर हम आपसे इस विषय पर भी डिस्कस करेंगे अंत में, इस वीडियो में अंत में जाकर के। सबसे पहले बात कर लेते हैं जो हमारे मीन लगन राशि के सिंगल जातक हैं। सिंगल जातकों के लिए मैं बताना चाहूंगा साथियों कि देखिए, आप जो सिंगल जातक हैं, सबसे पहली बात यह है कि कभी तो आपका मन एकदम, आप बहुत चीजों को बहुत मजबूती के साथ सोचना शुरू कर देते हैं, काफी बोल्डनेस आ जाती है आपके अंदर, और कभी आप अपने आप को बहुत वीक महसूस करने लगते हैं, कमजोर महसूस करने लगते हैं, मतलब असहाय महसूस करने लगते हैं। ये सोचते हैं कि भाई मुझे कहीं से कोई सपोर्ट होता तो अच्छा रहता, या अपने आप को भी आप दोष देने शुरू कर देते हैं कई बार कि अपने भाग्य को, अपनी किस्मत को, अपने लक को भी दोष देना शुरू कर देते हैं कि मेरा भाग्य ही बिल्कुल मेरा ऐसा है कि जो साथ नहीं देता, मैंने इतनी कोशिशें करी, मेरे को कोई सक्सेस नहीं मिली, मुझे मेरी लाइफ में कोई आया तो आकर के चला गया या आया ही नहीं, और या फिर कुछ मुझे दूसरी प्रतिक्रियाएं देखने को मिली जो कि किसी भी मायने में सही नहीं थी। तो कई बार ऐसा भी होता है। तो यहाँ पर क्या है कि सबसे पहले तो आपको ना, मैं आपको एक बात कहना चाहता हूँ साथियों, मीन लगन राशि के जो हमारे सिंगल जातक हैं, सबसे पहले तो अपने विचारों में स्टेबिलिटी लाइएगा आप। स्टेबल थॉट्स होना बहुत जरूरी है, बहुत ज़्यादा जरूरी है। आज कुछ सोचेंगे, कल कुछ सोचेंगे, परसों कुछ और, तो ऐसे तो फिर अगर आपकी प्लानिंग या थॉट्स चेंज होते रहेंगे तो फिर आप उस पर एक्शन कब लेंगे और कैसे लेंगे? ये तो फिर आप ही के लिए समस्या आप अपने लिए खड़ी कर लेंगे। तो यहाँ पर क्या है कि सबसे पहले तो मैंने जैसा कहा कि अपने अंदर मजबूती लाइए। और मैं आपको बता दूं कि देखिए, कुछ एक तो चीज़ें ये हैं और कुछ ऐसे भी हमारे मित्र हैं सिंगल जातक कि जिनके जिनको आ, मतलब वो ऐसे जो जातक हैं कि किसी को पसंद कर रहे हैं और वहां से भी उनको कुछ अच्छा रेस्पॉन्स है। ऐसे भी जातक हैं सिंगल मीन मीन लगन राशि के कि आप किसी को पसंद करने लगे हैं या करते हैं, वहां से भी आपको अच्छा रेस्पॉन्स है, लेकिन सम इन सम केसेस ऐसा भी है कि आप वो आपका मित्र जिसके साथ आपका है वो वहां पर मौजूद नहीं है जहां पर आप हैं, मतलब उसी डेस्टिनेशन पर। ये हो सकता है आपसे कुछ दूरी पर हो या काफी दूरी पर हो, आपका सिर्फ उनके साथ एक तरीके से फोन पर ही कॉन्वर्सेशन पॉसिबल हो या वीडियो कॉल संभव हो। ये भी एक इशारा ग्रहों की ओर से मिल रहा है कि ये जो मित्र है जिसके साथ आपका, इस बात की भी काफी संभावना बन रही है कि ये मित्र आपका जो है जिसके साथ आपका कुछ सिलसिला चला है, ये वहां पर मौजूद ना होकर के कहीं दूर बैठा है। लेकिन हां, चाहे वो दूर बैठा है या पास बैठा है, मैंने अभी आपसे एक बात कही थी कि आप अपने विचारों में स्टेबिलिटी लाइए, सब आप थोड़ा सा अपने आप को स्ट्रांग बनाने की कोशिश करिए। ये मत सोचिए कि आप कहीं ना कहीं कमजोर पड़ रहे हैं या नहीं, बिल्कुल नहीं। थोड़ा सा कॉन्फिडेंस अपने अंदर लेकर आइए, क्योंकि आपका जो मित्र जो मैं देख रहा हूं चार्ट में, आपके मीन लगन राशि का जो चार्ट मेरे सामने, मैं ये चार्ट में देख रहा हूं ग्रहों की स्थिति को, तो आपका जो मित्र है ना, अच्छा खासा उसका सपोर्ट है आपके लिए, सपोर्ट कर रहा है वो आपको, आपकी बातों को भी सुन रहा है, समझ रहा है, और काफी पॉजिटिव संकेत है और रहेंगे इस मई के महीने में आपके लिए। तो फिर किस बात का परेशानी? तो थोड़ा सा आप हिम्मत करेंगे और आगे चलेंगे और अपना विचारों में मजबूती लाएंगे तो, और उसके हिसाब से प्लानिंग के हिसाब से काम करेंगे, स्टेप बाय स्टेप आगे चलेंगे, तो अब मैं तो नहीं समझता कि आपका कोई जो वो मित्र है कि उसके सहयोग में किसी तरीके की कोई कमी मुझे तो नहीं दिखती। अगर आप खुद ही पीछे हट रहे हैं या खुद ही हेजिटेट फील कर रहे हैं, संकोच कर रहे हैं, तब तो फिर इसका तो कोई इलाज नहीं है। फिर तो आप, जैसा मैंने कहा कि भाई सबसे पहले तो आपको अपने आप को मजबूत करना होगा ना। आप अगर मेरी बात का यकीन नहीं है तो आप इसको, इस काम को करके जरूर देखें। अगर आप करेंगे ना और पूरी बुद्धिमत्तापूर्ण तरीके से करके और आगे को बढ़ने की कोशिश करेंगे तो आपको कुछ अच्छे परिणामों की प्राप्ति होगी। मैं ये नहीं कहता कि विवाह का योग है, विवाह का योग नहीं है इस मई 2024 में, ये मैं कह सकता हूं। लेकिन विवाह ऐसा जरूरी नहीं है कि भाई सीधा विवाह ही हो, मैरिज ही हो। मैरिज से पहले भी कुछ चीज़ें होती हैं कि चलो भाई साथ में रहा जाए, एक दूसरे को समझा जाए, तो चीज़ें जो हैं वो सिलसिला चल सकता है अगर थोड़ा सा आप अपने आप को मजबूत करें और कुछ पक्का विचार बना करके आगे चलें। तो जो, वो जो मित्र है आपका जिसको आप पसंद कर रहे हैं या कर चुके हैं या जो आपके मन में है, अगर आप थोड़ा भी आगे बढ़ेंगे तो वहां से आपको कोऑपरेट करेगा आपका मित्र, आपको कोऑपरेशन मिलेगा। मैं ये कहना चाहता हूं। फाइनली आगे बात करेंगे कि अगर आप लिव इन रिलेशन में हैं या फिर आपका कहीं अफेयर चल रहा है, अपने मीन लगन राशि के जो हमारे मित्र हैं उनके विषय में बात कर रहे हैं। प्रिय साथियों, मैं आपसे बताना चाहूंगा कि देखिए, आप और आपका जो मित्र है, जो लिव इन रिलेशन में है, तो मुझे एक बात नहीं समझ में आती कि जब आपकी उनके साथ मित्रता है तो आप कोई भी अपने मन की बात उनसे कहने में इतना हिच क्यों फील करते हैं, इतना हिच क्यों रहती है आपके अंदर? नहीं रहनी चाहिए। जब भाई आपका वो मित्र है और आप उसके साथ अगर कुछ आने वाले फ्यूचर की प्लानिंग कर रहे हैं कि हम लोग शादी भी करेंगे, एक साथ भी रहेंगे आने वाले दिनों में, तो फिर आपस में कोई ऐसी बात तो होनी नहीं चाहिए कि आप कोई चीज़ उनसे कह ना सको या कहते हुए आपको थोड़ा सा हेजिटेशन फील हो। आपको बिल्कुल खुल करके बात करनी चाहिए और खुल करके अपनी, अपने विचार रखने चाहिए। लेकिन ये विचार ऐसे ना रख दें कि उसका कोई नेगेटिव इम्पैक्ट आपके मित्र पर चला जाए, इस बात का भी जरूर ध्यान रखिए। कहने का भाव यह है कि या तो हम कोई बात करेंगे ही नहीं ज़्यादा, थोड़ी बहुत बातों से ही काम चलाएंगे, और अगर करेंगे तो फिर सारी बातें रख देंगे, अच्छी भी और बुरी भी, फिर चाहे जो मर्जी इफेक्ट होता रहो हमारे साथी पर, या फिर उसका हमको कैसा भी रिएक्शन देखने को मिल सकता है, ये भी तो है। तो हमें जो भी बात करनी है, पहली बात तो हमें किसी, किसी अपनी बात को रखने में हिचकना नहीं चाहिए, और दूसरी बात, जो भी बात रखें समझदारी के साथ रखें, कायदे से रखें, ताकि आपका जो मित्र है, और यहाँ पर मैं आपको बता दूं, मित्र जो है आपका वो बहुत कोऑपरेटिव है। इस मई के चार्ट में जो मैं देख पा रहा हूं ग्रहों की स्थिति के आधार पर, आपका मित्र बहुत कोऑपरेटिव है और आपके लिए काफी कमिटेड और डेडिकेटेड भी है। तो यहां पर यह मित्रता मुझे आगे बढ़ने में किसी प्रकार की कोई कमी नजर नहीं आती है आप लोगों के। तो जो जहां पर कोई वीक पॉइंट है आपका, और जो ये ग्रह के संकेत दे रहे हैं उसके आधार पर हम ये बात आपसे कह पा रहे हैं। तो हमारी बात आप जो हमने कहा है अभी आपसे, हम समझ रहे हैं कि आप बहुत ध्यान से हमारी बातों को सुन रहे होंगे, और अगर आप सुन रहे हैं तो निश्चित रूप से आप, हम ये कह सकते हैं कि आगे जो भी आप उनके साथ जब भी मिलना होगा, मिलते हैं या रोज मिलते हैं या रहते हैं, तो फिर ये चीज़ निकालनी होगी। फिर वो मित्रता ही किस काम की रह गई जहां हम आपस में अपने मन तन की बात नहीं कर सकते एक दूसरे से। तो इसीलिए ज़्यादा सोच विचार भी नहीं करना चाहिए, अच्छी बात नहीं होती। अगर मैं ऐसी बात कह दूंगा तो कहीं ऐसा रिएक्शन ना हो जाए, अगर मैं वैसी बात करूंगा तो कहीं ऐसा ना हो जाए, कहीं वैसा ना हो जाए। ये इफ और बट वाली जो चीज़ें हैं ये ज़्यादा माइंड में लेकर के आप ना चलें कृपया, प्लीज़।
जितना जरूरी है उतनी चीज़ें माइंड में रखें और बस सामने वाले से बात करें। हम ये नहीं कहते कि आप दुनिया भर की बातें करें बैठ के, वो भी ठीक नहीं है, लेकिन जो करने वाली बातें ज़रूर करें और सोच समझ करके करें ताकि उसका कोई गलत रिएक्शन ना हो आपके मित्र पे। और मित्र, मैंने आपको कह दिया कि पूरा कोऑपरेटिव नेचर का मित्र है आपका, हर तरीके से आपको कोऑपरेट कर रहा है और करेगा इस महीने। हाँ, शादी विवाह का योग तो नहीं है। अब बात करते हैं कि भाई अगर आप विवाहित हैं, मीन लगन राशि के जा, जातक जो हैं, जिनका पाइसेस असेंडेंट है, तो आप विवाहित व्यक्ति जो है मीन लगन राशि के, आपका वैवाहिक जीवन कैसा रहेगा? प्रिय साथियों, वैवाहिक जीवन में तो समस्याएं दिख रही हैं, तनाव भी दिख रहा है, टेंशन भी दिख रहा है, और ये वैवाहिक जीवन में तनाव ज़्यादा ना रहे इसके लिए आपको हम अंत में कुछ उपाय भी जरूर देंगे, क्योंकि हम भी नहीं चाहते कि वैवाहिक जीवन में कुछ ज़्यादा परेशानियां चलें। वैवाहिक जीवन में अगर परेशानियां होती हैं तो ज़िंदगी जो होती है, लाइफ जो होती है, वो एक तरीके से बिल्कुल क्या कहना चाहिए, समाप्त सी लगती है। तो इसलिए वैवाहिक जीवन बहुत अच्छा रहना चाहिए, किसी भी का, कोई भी हो चाहे। तो यहाँ पर वैवाहिक जीवन को अच्छा बनाने के लिए मैं आपको कुछ उपाय भी दूंगा, आप उन उपायों को जरूर करें तो आपका वैवाहिक जीवन जो है वो सुखी बन सकता है। अब आके अब ये इसके आगे की बात जो है, वैवाहिक जीवन से आगे की बात करते हैं कि भाई आपका कहीं एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर भी है, अगर आप ये कह रहे हैं तो आपकी बात मानते हैं तो बिल्कुल भाई आप जो कह रहे हैं मैं आपसे एग्री करूंगा कि ये मई का जो महीना है, इस मई के महीने में आपका जो एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर है वो पूरी तरीके से आपका परवान चढ़ रहा है और आपका पूरा फोकस अपना अपने उसी मित्र पर रहेगा। यहाँ तक कि, कि आप दूसरी यानी कि सेकंड मैरिज करने के विषय में भी सोच विचार कर सकते हैं और विचार कर क्या सकते हैं, योग बन रहा है ऐसा कि आप सोच मतलब पूरे डिटर्मिनेशन के साथ ये चीज़ आपके माइंड में रहेगी कि मैंने ये शादी भी करनी है किसी भी तरह और करनी है, आज नहीं तो कल। तो लेकिन प्रिय साथियों, मैं बताना चाहूँगा कि ग्रहों की स्थिति बदलती रहती है। आज जो ग्रहों की स्थिति है उसके हिसाब से आपके विचार रहेंगे, बाद में जब ग्रहों की स्थिति बदलेगी तो जैसे ही बदलेगी वैसे ही आपके विचार हो जाएंगे। तो अभी तो जो है मई 2024 में जो आपका एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर है, इसका काफ़ी एक तरीके से इसका प्रभाव आपके जीवन में ज़्यादा रहेगा, या ये कह सकते हैं दूसरे शब्दों में कि आप एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर को ज़्यादा अधिक एंजॉय करने में आपकी रुचि रहेगी और उसका कहीं ना कहीं इम्पैक्ट डायरेक्ट और इनडायरेक्ट आपकी मैरिड लाइफ पे भी पड़ता हुआ दिख रहा है।
तो इस बार अगर आप चाहते हैं कि आपकी मैरिड लाइफ बची रहे तो फिर आपको थोड़ा सा सोच समझ करके ही स्टेप लेने की सलाह हम आपको देंगे। आगे बात करते हैं कि जो नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में है हमारे जातक, जिनका कहीं था किसी अपने पर्सन के साथ अब नहीं है, और आपका जो वो पर्सन है काफ़ी आपसे या तो कहें कि खफा है, नाराज है, या आप उनसे ज़्यादा नाराज हैं, आप हट गए पीछे। ज़्यादातर केसेस में तो जो हम देखते हैं कि आपका पर्सन ही आपसे दूर होता है और उसको लेकर के ही परेशान लोग रहते हैं कि भाई वो कब आएगा, कब उससे हमारी बातचीत होगी, वो हमें कब अनब्लॉक करेगा, ये वगैरह वगैरह। तो यहाँ पर मैं इस महीने मीन लगन राशि के जो हमारे मित्र हैं, जो जातक हैं, मई 2024 में जो मैं देख पा रहा हूँ और समझ पा रहा हूँ प्रिय साथियों कि देखिए कुछ ना कुछ मन में भ्रांतियां तो आपको लेकर के आपके मन में भी हैं उनको लेकर के, लेकिन बहुत सी चीजों में आप क्लियर नहीं है अपने मित्र को लेके, लेकिन आपका जो वो मित्र है वो आपको लेकर के बहुत क्लियर है। यहां पर यह बात समझने वाली है कि आपके मित्र के माइंड में, दिमाग में किसी प्रकार का भी कोई संशय, कोई डाउट आपको लेकर के नहीं है। अब आप कहेंगे कि तो अगर नहीं है तो क्या वो मुझसे नाराज है? देखिए, जब नाराजगी की बात मैं नहीं करता, जब नाराज होगा तब होगा, या जब उसको आपसे कोई शिकायत रही होगी, जब रही होगी, बात तो मई 2024 की कर रहे हैं हम, ना हम आगे की कर रहे हैं ना पीछे की कर रहे हैं। तो मई 2024 में आपका जो मित्र है आपके बारे में बहुत अच्छी सोच रखता है, पॉजिटिव सोच रखता है, और इससे अधिक हम और क्या कहें। अब तो यही है कि आप अगर उनके साथ दोबारा से अपने इस रिलेशनशिप को रिवाइव करने के मूड में हैं और आपकी ऐसी इच्छा है और आप ऐसा चाहते हैं, तो हम आपसे इतना ही कह सकते हैं कि देखिए ये मौका है मई 2024 में, और मई 2024 में क्या आगे की भी अगर मैं बात करूं, अभी काफी आगे तक ऐसा है, योग बना हुआ है ऐसा कि आपका जो वो मित्र है वो आपको लेकर के नेगेटिव थॉट्स उसके माइंड में नहीं है। अगर आपके दिमाग में कुछ ऐसी चीजें चल रही हैं कि पता नहीं वो आपके बारे में क्या सोच रहा है, क्या नहीं सोच रहा है, तो ये सारी चीजें आप अपने दिमाग से ये कूड़ा कचरा निकाल के बाहर फेंक दीजिए और आप प्रॉपर वे में उनके पास जाने की कोशिश करें, मिलने की कोशिश करेंगे एक कायदे से, तरीके से, तो आपकी उनसे मुलाकात भी होगी, बातचीत भी एक अच्छे माहौल में हो जाएगी और चीजें आगे बढ़ सकती हैं।
ये वो समय है कि इसका लाभ लिया जा सकता है। इस समय जो ग्रहों की स्थिति है, ग्रहों ने आपके मित्र को बहुत पॉजिटिव सोच में रखा हुआ है। अब आप ये मान के चलिए कि अगर मान लीजिए किसी भी तरह से अगर आपके मित्र की सोच नेगेटिव होती, ऐसे में आप जितना मर्जी कोशिश कर लें, उसका आपको रिजल्ट या तो जीरो मिलेगा या कुछ और समस्या बन के खड़ी हो जाएगी आपके लिए। लेकिन यहाँ ऐसी स्थिति नहीं है, हम कैसे कह दें। आप थोड़ा, जैसा मैं बार बार बोल रहा हूँ कि स्टेप बाय स्टेप कायदे से अगर आप उनके करीब जाने की कोशिश करेंगे, उनसे बात करने की कोशिश करेंगे, तो मैं नहीं मानता कि कहीं पर भी किसी तरीके की कोई समस्या आपके सामने आने वाली है। तो आप कोशिश करके तो देखिए। देखिए, ये नहीं मैं कहता कि आज आप कोशिश करेंगे तो आपको एक हफ्ते में रिजल्ट मिल जाएगा या दस दिन में मिल जाएगा या चार दिन में मिल जाएगा, थोड़ा समय लग सकता है, लेकिन ठीक है, कोई बात नहीं। कहावत है ना, देर आए दुरुस्त आए, लेकिन लेटर और सूनर जब भी आपको ये मिलेगा अच्छा ही मिलेगा, मेरा ऐसा मानना है। अभी काफी समय तक ऐसा योग है आप मीन लगन राशि के जातकों के चार्ट में। तो इस समय का जो है आप लाभ लें, बजाय इसके कि इधर उधर की बातें सोचें या कोई दूसरा आपके मन में कुछ डाल दे और आप उन बातों को लेकर के अपने परेशान होते रहें, उधेड़ बुन में लगे रहें। सब चीज़ें निकाल करके फेंक दीजिए बाहर। बस इतना अपने माइंड में लेकर के चलिए कि भाई मेरा जो वो मित्र है, मैंने जो भी मुझसे गलतियां भी हुई हैं अगर पास्ट में, या कुछ भी मेरे से, चाहे मैंने कुछ बोला है या कुछ किया है, जो भी है, अब मैं ये मौका है, अब इन सारी चीज़ों को एक तरीके से बैठ करके उनके साथ सॉल्व करने का। तो चीज़ें काफ़ी पॉजिटिव होती दिख रही हैं मुझे, कोशिश तो करें आप। तो मेरे प्रिय साथियों, ये था मीन लगन राशि के जातकों का मई 2024 का लव मंथली लव राशिफल। लेकिन जाने से पहले जो मैं अभी मिस कर गया, उपाय देना था मैंने, उपाय भी देता चल रहा हूं आपको। उपाय क्या करें ताकि आपकी वैवाहिक जो जीवन है, अपनी मैरिड लाइफ अच्छी हो सके, उसके लिए एक तो काले कुत्ते को दूध पिलाएं या रोटी खिलाएं, नियम से खिलाएंगे तो बड़ा अच्छी बात है। काला सफेद कुत्ता मिल जाए तो भी कोई दिक्कत नहीं, काला मिल जाए तो भी कोई दिक्कत नहीं, और किसी रंग का ना हो। साथ ही महिलाएं हैं तो हनुमान चालीसा का पाठ कर सकती हैं और लाल मसूर की दाल मंगलवार के दिन आप किसी भी गरीब व्यक्ति को कुछ पैसे रख के किसी गरीब को या किसी सफाई कर्मचारी को आप दान में दे सकते हैं। और बाजरा पक्षियों को जरूर खिलाएं प्रातःकाल। बस ये उपाय आप करते रहिए, वैवाहिक जीवन में धीरे धीरे जो कष्ट हैं, समस्याएं हैं, तनाव है, वो दूर होगा। तो प्रिय साथियों, ये था आप मीन लगन राशि के जो जातक हैं उनका उपाय के साथ मंथली लव राशिफल मई 2024 का। आपको ये हमारा वीडियो अगर पसंद आया है, ये चर्चा पसंद आई है तो आप इसको लाइक जरूर करें और चैनल को भी Subscribe करना ना भूलें। अधिक से अधिक मात्रा में वीडियो शेयर करें ताकि दूसरे लोग भी इस जानकारी का ले सकें लाभ। और यदि आप चाहते हैं कि आने वाले दिनों में जो भी हमारे वीडियोस बनते हैं एस्ट्रोलॉजी के टॉपिक पर, वे भी सीधे बिना किसी रुकावट के आप तक पहुंच सकें विद नोटिफिकेशंस, तो फिर आप बेल आइकन जरूर दबा दीजिए। तो साथियों, इसी के साथ अब हम अपने इस कार्यक्रम का समापन करेंगे और अपने आप सभी प्रिय जातकों से भी इजाज़त लेना चाहेंगे। तो साथियों, इसी के साथ आप सभी का सहृदय बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता दी।